walnut pie कैसे बनाएँ? <clears throat> तो walnut pie के लिए इजी वे में दिखा रहे हैं, ठीक है। चार चीज़ में बना देगा। चार चीज़ में walnut, sugar, Amul fresh cream, butter. Sugar 200 gram, walnut 250 gram, Amul fresh cream 100 gram और Butter 20 ग्राम ओनली। बस यही चार चीज़ में हो जाएगा। स्वीट पेस्ट का अभी नहीं दिखाएगा, स्वीट पेस्ट बाद में दिखा देगा कैसे स्वीट पेस्ट बनाते हैं। तो मोल्ड हमारा पहले से रेडी था, तो पहले शुगर को मेल्ट कर लेते हैं अच्छे से, ज़्यादा कलर नहीं होना, लाइट ब्राउन कलर आएगा। बाद में Butter डाल देगा। शुगर पूरा मेल्ट होने के बाद Butter को थोड़ा मिक्स करके अमूल Fresh cream फुल डाल के तीनों को अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद हमारा मोल्ड पहले से ही रेडी था, वो मोल्ड पे अच्छे से डाल, पूरा निकल के मोल्ड पे डाल दिए देने का। अच्छे से डालने के बाद ऊपर को थोड़ा अच्छे से फ्लैट करने का, नहीं तो बेकिंग होने के बाद अच्छा नहीं दिखता। तो होने के बाद बस इतना ही, ओवन में डाल देने का। ओवन में नॉर्मल ओवन में ऊपर का टेम्परेचर 180 डिग्री, नीचे का भी 180 डिग्री सेल्सियस। बाद में baking time 20 minit डाल के एक टाइम देख के पाँच मिनट या टेन मिनट कुछ भी चाहिए हो डाल देने का। उसके बाद निकाल लेने का। अभी आपको कैसा ऊपर गार्निश चाहिए, ऊपर कैसे डिजाइन चाहिए, आप आपका मर्जी से कर सकते हो। मैं अभी नहीं दिखाया, जल्दी जल्दी मैं बना दिया इसको। मेरे को थोड़ा दूसरा भी काम था इसलिए फटाक से बना के डाल दिया। एकदम इजी है, पाँच मिनट में बना सकते हैं कोई भी। ऐसे भी रेसिपी नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। Walnut pie कैसे बनाएं? <clears throat> तो walnut pie के लिए इजी वे में दिखा रहे हैं, ठीक है। चार चीज़ में बना देगा। चार चीज़ में walnut, sugar, Amul fresh cream, butter. Sugar 200 gram, walnut 250 gram, Amul fresh cream 100 gram और Butter 20 ग्राम ओनली। बस यही चार चीज़ में हो जाएगा। स्वीट पेस्ट का अभी नहीं दिखाएगा, स्वीट पेस्ट बाद में दिखा देगा कैसे स्वीट पेस्ट बनाते हैं। तो मोल्ड हमारा पहले से रेडी था, तो पहले शुगर को मेल्ट कर लेते हैं अच्छे से, ज़्यादा कलर नहीं होना, लाइट ब्राउन कलर आएगा, बाद में Butter डाल देगा। Sugar पूरा मेल्ट होने के बाद Butter को थोड़ा मिक्स करके अमूल Fresh cream फुल डाल के तीनों को अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद हमारा मोल्ड पहले से ही रेडी था, वो मोल्ड पे।